SWAGATAM दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे जब Rahu आपके छठे भाव यानी 6th house में आके बैठता है तो वो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों, Rahu एक शैडो प्लैनेट है यानी कि छाया ग्रह। दोस्तों, वो ग्रह नहीं होता है, वो छाया की तरह होता है। अगर वो किसी प्लैनेट के साथ बैठा होगा तो वो प्लैनेट की तरह ही फल देता है। यानी कि एग्जांपल के लिए अगर वो Rahu के साथ सन बैठा है या Moon बैठा है या सैटर्न बैठा है या कोई भी प्लैनेट बैठा है तो उसका फल उस प्लैनेट की तरह देगा। लेकिन जब Rahu अकेले बैठता है तो वो अपने चरित्र, अपने कैरेक्टर के हिसाब से फल देता है। दोस्तों, Rahu और केतु को एक कार्मिक ग्रह कहा जाता है। यानी कि जब Rahu और केतु किसी भी हाउस में बैठते हैं, इसका मतलब ये है कि अगर आपकी कुंडली में वो पहले हाउस में बैठा है तो आपकी कुंडली के पिछले जन्म में जो पहले हाउस का सुख नहीं मिला था आपको, इसीलिए इस जन्म में Rahu पहले स्थान में बैठा है ताकि वो इस जन्म में उस तरह के फल को एंजॉय कर सके या सुख को ले सके। दोस्तों, Rahu रिप्रेजेंट करता है माया, शॉर्टकट, ऑब्सेशन, यानी कि लाइफ में कोई भी चीज़ को पाने के लिए Rahu किसी भी हद तक जा सकता है। Rahu किसी उस हाउस के लिए बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड होता है। वो आपको एक इल्यूजन देता है कि मुझे ये चीज़ पाना है और किसी भी तरह पाना है। तो जब Rahu कोई भी चीज़ को पाने के पीछे पड़ जाता है तो वो शॉर्टकट लेता है। वो कोई भी रूल्स सोसाइटी के फॉलो नहीं करता, उसे जो चीज़ चाहिए होता है वो लेके रहता है। दोस्तों, छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है कोर्टशिप को, लिटिगेशन को। छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है कंपटीशन को, एनिमीज़ को। छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है लोन को। छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है डिजीज़ को। छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है सर्विसेज को, यानी एनी काइंड ऑफ जॉब को छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है। छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है डिवोर्स को। दोस्तों, छठा हाउस डिवोर्स को इसलिए रिप्रेजेंट करता है क्योंकि छठा हाउस सातवें हाउस से बारह बैठता है और सातवें हाउस के लिए बारहवां यानी छठा हाउस मतलब लॉस, लॉस मतलब डिवोर्स। तो एनी काइंड ऑफ डिवोर्स अगर आपको देखना है तो आप छठे हाउस से देख सकते हैं। दोस्तों, छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है कंपटीशन को, एनिमीज़ को, और Rahu रिप्रेजेंट करता है आपके ऑब्सेशन को, डेडिकेशंस को, रूल्स को ब्रेक करने को और अंदर से ऐसी चाह कि जो चीज़ चाहते हैं उसे अचीव करने को। तो Rahu जब छठे हाउस में आके बैठता है तो ऐसे जातक के लाइफ में एनिमीज़ तो होते हैं, बट वो अपने एनिमीज़ को बहुत इजीली आराम से ओवरकम कर लेते हैं। अगर वो जॉब करते हैं तो जॉब में बहुत सारे कंपटीशंस होते हैं और उसके थ्रू उनके बहुत सारे एनिमीज़ बन जाते हैं। और ऐसे जातक जब जिनके Rahu छठे हाउस में आते हैं उनके सामने इनके एनिमीज़ टिकते नहीं हैं, ये आराम से किसी भी सिचुएशन में अपने और एनिमीज़ से ओवरकम कर लेते हैं।
दोस्तों, छठे हाउस को एक उपचाय हाउस कहा गया है। उपचाय हाउस यानी third house, sixth house, tenth house, eleventh house, इसके कॉम्बिनेशन को उपचाय हाउस बोलते हैं। ऐसे हाउसेस धीरे धीरे लाइफ में ग्रेजुअली आदमी नीचे से ऊपर की तरफ ग्रो करता है। तो अगर Rahu जब छठे हाउस में आके बैठता है तो ये पोजीशन बहुत ही अच्छी होती है। ऐसे जातक अपने लाइफ में ग्रेजुअली धीरे धीरे ग्रो करते करते बाद में आफ्टर फोर्टी की एज की बाद अच्छी पोजीशन होल्ड कर लेते हैं। तो Rahu का छठे हाउस में आके बैठना, अच्छी पोजीशन में बैठना बहुत ही अच्छा संकेत होता है और इसके फल बहुत अच्छे होते हैं। तो ऐसे जातक अपने लाइफ में बहुत सारे पैसे कमाते हैं, उन्हें बहुत ही अच्छा मनी अर्निंग का योग बनता है, क्योंकि Rahu छठे हाउस में बैठ के उसकी नौवीं दृष्टि दूसरे हाउस में आती है। इसीलिए ऐसे जातक जिनका Rahu छठे स्थान पे होता है और उच्च का होता है, तो ऐसे जातक बहुत ज़्यादा पैसे कमाते हैं। और ये ग्रेजुअली जब वो गरीब होते हैं बचपन में तो धीरे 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 बाद में अडल्ट होते होते वो लाइफ में ग्रो करते हैं और एक ऐसा टाइम आ जाता है कि जब सबसे ज़्यादा रिच हो जाते हैं और उन्हें जो लाइफ में खुशियाँ चाहिए, लग्जरी चाहिए, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। दोस्तों, Rahu डिफाइन करता है कम्युनिकेशन स्किल, किस तरह से लोगों को कन्विंस करना, किस तरह से लोगों को पटाना और किस तरह से लोगों से अपना काम करवाना, उसको Rahu रिप्रेजेंट करता है। और छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है जॉब और सर्विसेज को। तो दोस्तों, ऐसा देखा गया है जिसकी कुंडली में Rahu छठे स्थान में होता है, ऐसे जातक बहुत ही अच्छे लॉयर बनते हैं, यानी कि बहुत ही अच्छे वकील बनते हैं। और ऐसे जातक स्पेशली Divorce lawyer बनते हैं, because छठा हाउस डिवोर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो ऐसे जातक बात करने में, तर्क वितर्क में बहुत ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। तो ये लोग एज अ लॉयर इनके लिए बहुत अच्छा प्रोफेशन होता है। साथ साथ ऐसा भी देखा गया है कि ऐसे जातक बैंकिंग में बहुत अच्छा करते हैं। बैंकिंग यानी लोन डिपार्टमेंट में या एसेट डिपार्टमेंट में बहुत ही अच्छा ये लोग करते हैं। दोस्तों, Rahu जब छठे हाउस में बैठता है, अच्छी पोजीशन में होता है, तो अच्छे फल देता ही है। लेकिन दोस्तों साथ साथ ये भी देखा गया है जब Rahu छठे स्थान में बैठता है, यानी कि वो सातवें से बारहवां बैठता है, तो ऐसा भी देखा गया है कि इनके मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम होती है। अगर Rahu की Rahu Rahu और सातवां स्थान का लॉर्ड साथ में बैठा है छठे हाउस में, तो इनके चांसेस होते हैं काफ़ी डिवोर्स के और या लिटिगेशन या कोर्ट केस में फंसने के चांसेस होते हैं। अगर Rahu अच्छी पोजीशन में नहीं है, साथ साथ में उसके साथ उनका सेवेंथ हाउस का लॉर्ड बैठा हुआ है और वो भी मैलेफिक पोजीशन में है, तो ऐसे जातक के डिवोर्स होते हैं और इनके डिवोर्स जो है काफ़ी हद तक कोर्ट तक पहुंच जाते हैं। मतलब कोर्टशिप में काफ़ी इश्यूज होते हैं डिवोर्स लेने के टाइम पे और बहुत सारे लिटिगेशंस एंड प्रॉब्लम्स हो जाती हैं।
दोस्तों, Rahu डिफाइन करता है शॉर्टकट्स को। Rahu किसी भी सोसाइटी के रूल्स को फॉलो नहीं करता है। Rahu चाहता है कोई भी चीज़ उसको आसानी से इजीली मिल जाए और Rahu के अंदर एक ऑब्सेशन होता है। तो दोस्तों, ऐसे जातक जिनकी Rahu छठे हाउस में वीक होता है और बाकी जो दृष्टि होती है ख़राब ग्रह की उस पर होती है, तो ऐसे जातक का माइंड काफ़ी क्रिमिनल होता है, टाइप का होता है। यानी ये लोग या तो क्रिमिनल होते हैं या किसी ऐसे संगति में फंस जाते हैं जिसके कारण इन्हें ये अपना वे ऑफ अर्निंग जो होता है, पैसे कमाने का जो व्यवसाय या रोज़गार, वो वो काफ़ी इलीगल हो जाता है। यानी कि जो भी समाज के परे होता है, जो लॉ के अगेंस्ट में होता है, वैसे बिजनेस करते हैं और उससे पैसे कमाने की कोशिश करते हैं। कुछ हद तक ये पैसे कमा लेते हैं उससे, लेकिन इनके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि ये कोर्ट केस में या जेल में फंस जाएं, क्योंकि Rahu की सातवीं दृष्टि ट्वेल्थ हाउस में पड़ती है और ट्वेल्थ हाउस डिफाइन करता है जेल को, आइसोलेशन को। तो ऐसे जातक पैसे तो कमा लेते हैं लाइफ में, लेकिन कुछ हद तक कुछ टाइम के बाद या तो वो जेल में जेल में जाते हैं या अपने आप को ज़िंदगी में ये फील करते हैं कि काफ़ी आइसोलेटेड है लाइफ में मेंटली। दोस्तों, ये था मेरा analysis Rahu in sixth house. दोस्तों, अगर आपको ये video पसंद आया है तो लाइक कीजिए, comment कीजिए और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद।